हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 5 नवंबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 5 नवंबर 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, वीडियो बहुत ज़्यादा डिटेल के साथ है आज, तो आपको एंड तक देखना है। साथ ही ज़्यादा अगर पसंद आएगी तो इसे लाइक और शेयर भी करना है। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। सबसे पहले रिवीजन से शुरुआत करते हैं हम लोग। <clears throat> एक तो ये जो चादर ओढ़ करके पंखा चला करके सोने वाला ये सीजन जो चल रहा है ना, ये बड़ा खतरनाक है। आप लोग बचकर रहिए इससे, नहीं तो लपेटे में आ जाएंगे मेरी तरह। देखिए कल हम लोगों ने पढ़ा था विश्व जेलीफिश दिवस कब मनाया जाता है। ये 3 नवंबर को मनाया जाता है। किस देश के द्वारा मिनटमैन 3 मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया? अमेरिका के द्वारा किया गया। हुरून इंडिया परोपकारी सूची में शीर्ष पर शिव नादर जी हैं। इसके अलावा कल हम लोगों ने पढ़ा था कि मुंबई में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना, इसका शुभारंभ किया गया सर्बानंद सोनोवाल जी के द्वारा। अभी हाल ही में टी पद्मनाभन जी को केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कल हम लोगों ने केरल ज्योति के अलावा केरल प्रभा और केरल श्री के बारे में भी बात किया। सशस्त्र बल न्यायाधिकरण के अध्यक्ष बनाए गए हैं जस्टिस राजेंद्र मेनन जी, ये दिल्ली हाईकोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस थे। मोहम्मद समी अहमद ने वर्ल्ड कप में भारत के लिए सर्वाधिक विकेट लिया है, 45 विकेट इन्होंने ले लिए हैं अभी 14 मैचों में ही। एआई से जुड़े जोखिमों को नियंत्रित करने के लिए भारत ने अभी हाल ही में 28 सदस्य देशों के साथ समझौता किया है। मतलब टोटल 28 सदस्य देश जो थे भारत समेत इस पे हस्ताक्षर किए हुए हैं और इसे वेले चले डिक्लेरेशन कहा जा रहा है। भारत की पहली अंडर 23 महिला कुश्ती विश्व चैंपियन दोस्तों बन गई हैं रितिका हुड्डा। ये दूसरी महिला है, दूसरी भारतीय है और पहली महिला है। पीएम मोदी ने अभी हाल ही में वर्ल्ड फूड इंडिया का उद्घाटन किया है नई दिल्ली में। ये टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से <clears throat> जिनका हम लोगों ने किया रिवीजन, कल हम लोगों ने इनका डिटेल में अध्ययन किया था। अब आगे बढ़ें, आज की करंट अफेयर की तरफ बढ़ें। इससे पहले आप लोग जिस चीज का इंतजार कर रहे थे बहुत दिनों से, वो अब सक्सेसफुली आ चुका है। जीएस सफलता बैच 3.0 ये 2024 के सभी एग्जाम्स को टारगेट करते हुए है और 15 महीनों की वैलिडिटी के साथ ये लाया गया है इस बार। इसमें आपको सारे सब्जेक्ट डिटेल में पढ़ाए जाएंगे। जीएस सफलता 2.0 बहुत ज़्यादा सक्सेस हुआ, बहुत खूब बढ़ चढ़ करके हमने उसको प्रमोट भी किया क्योंकि क्वालिटी कंटेंट था। आज तक उसकी एक भी शिकायत नहीं आई कि किसी में क्वालिटी खराब क्वालिटी का कंटेंट कोई दिया गया हो या समझ में ना आया हो कोई क्लास। ये ज़रूर शिकायत आई कि क्लास थोड़ा लेट हो रही है उसमें, लेकिन वो भी ओवरकम किया जा रहा है और बाकी क्लासेस में किसी भी टॉपिक में किसी भी चैप्टर में कभी कोई शिकायत नहीं आई। जीएस सफलता 3.0 उससे भी एक उन्नत संस्करण है, 2024 के सभी एग्जाम्स को टारगेट करते हुए लाया गया है। अब ये चूंकि अभी लाया जा रहा है दीपावली ऑफर के पहले, तो इसीलिए दीपावली ऑफर के साथ आ रहा है।
आज दिन में इस पर मैं एक वीडियो आपको दूंगा और उस वीडियो में मैं आपको पूरा जीएस सफलता 2.0 की कहानियां बताऊंगा, सक्सेस स्टोरी, कैसे कंटेंट उसमें दिया जा रहा है और इसमें क्या-क्या दिया जाएगा, कितना महत्वपूर्ण दिया जाएगा, क्या कुछ अलग होगा, क्या कुछ नया होगा, वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो बेहतर यही होगा कि वो देख करके वीडियो तब आप लोग परचेज करिएगा, ठीक है। और जीएस सफलता 3.0 जबरदस्त बैच होने वाला है, समझ लो, और बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट में होने वाला है। आप जितने भी प्लेटफॉर्म देखोगे सबसे कम दाम पर यहाँ पर मिलेगा आपको, सबसे बेहतरीन कंटेंट के साथ, गारंटी के साथ मैं कंपेयर करने के लिए तैयार हूँ। चलिए, तो ये सारी चीज़ें हैं। एडमिशन आज से ओपन हो जाएगा, तो अब आप क्ला-, क्लास को ज्वाइन कर सकोगे। दिवाली के पहले भी कुछ दिनों तक ये क्लास चलेगी, उसके बाद दिवाली की छुट्टियों के बाद फिर तेजी से क्लासेस इसमें चलेंगी। चलिए, लेकिन OFFER जो है वो दिवाली तक ही रहेगा। mjt ऐप पर ये मिलेगा जीएस सफलता 3.0। शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, प्रत्येक वर्ष विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष दोस्तों विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया जाता है 5 नवंबर को। अभी आज 5 नवंबर है, आज ही मनाया गया विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, आज मनाया जा रहा होगा। सुनामी होता क्या है? देखो, अभी कल तो मैंने एक भूकंप पर वीडियो दी, अभी आगे उस पर चर्चा करेंगे। तो मैंने उसमें बताया था जब लहरें उठती हैं, अल-, अगर लहर कोई छोटी हो, समुद्र में वेव्स आती हैं, वो अगर छोटी होती हैं तो उन्हें हम लोग लहरें कहकर टाल देते हैं, 2-4 फीट 10 फीट ऊंची। लेकिन अगर कोई लहर इतनी ऊंचाई वाली हो, 100 मीटर, 200 मीटर, 50 मीटर की ऊंचाई वाली लहर केवल, तो वो लहर आती है जब, तो बिल्डिंग्स, घर सब कुछ तबाह करते हुए चली जाती है, एक ही बार में सब चपेट में आ जाते हैं। तो ऐसी जो भयंकर लहर उठती है उसे कहते हैं सुनामी। ऐसा क्यों होता है, कब होता है? जब वही टेक्टोनिक प्लेट्स खिसकती हैं अपनी। टेक्टोनिक प्लेट्स जो दोस्तों ये भूकंप की वजह से होता है, भूकंप भी आने का कारण वही टेक्टोनिक प्लेट्स है। कल की वीडियो अगर आप देखोगे, कल मैंने अभी एक वीडियो दिया है भूकंप क्यों आते हैं, इसको मैं सभी को रिकमेंड करूंगा, जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको पूरा का पूरा ज्योग्राफिकल माध्यम से बताया हुआ है कि कैसे टेक्टोनिक प्लेट्स काम करती हैं, पृथ्वी की आंतरिक संरचना कैसी होती है, किस प्रकार से भूकंप उठते हैं और कहां-कहां पर, नेपाल में ही क्यों आते हैं, अफगानिस्तान में ही क्यों आते हैं बार-बार, एपिसेंटर मतलब वहीं पर ज्यादा क्यों होते हैं, तुर्की में ही एपिसेंटर क्यों होते हैं अक्सर, ये सारी चीजें आप लोग इसमें जान पाओगे, मतलब भूकंप के बारे में विस्तृत समझ मिलेगी। उसी में मैंने सुनामी के बारे में भी बताया है कि सुनामी का भी कारण वही होता है। तो दुनिया भर को सुनामी के बारे में अवेयर करने के लिए कि इसके प्रति वो तैयार रहें, जब भी कोई ऐसा अंदेशा मिले कि सुनामी आ सकती है तो अपने आप को इवैक्यूएट कराने के लिए भी तैयार रहें। तो देखो यहाँ पर fighting inequality for a resilient future, ये है इस बार की थीम सुनामी जागरूकता दिवस की। शुरुआत इसकी 2016 से की गई, घोषणा यूएनजीए की बैठक में 2015 में की गई थी। आगे 3 नवंबर 2023 को नेपाल में आए 6.4 तीव्रता के भूकंप का केंद्र बिंदु कहाँ रहा, यानी कि एपिसेंटर कहाँ रहा? तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, 3 नवंबर 2023 को नेपाल में 6.4 तीव्रता का भूकंप आया और इसकी वजह से 140 से ज्यादा लोगों की मृत्यु भी हो गई। इसका एपिसेंटर था दोस्तों जाजरकोट में। कहाँ पर? जाजरकोट में। और जैसा कि मैंने आपको बताया, ये वीडियो अगर आप देखते हो तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा एपिसेंटर क्या होता है, फोकस पॉइंट क्या होता है, कैसे प्लेट्स टकराती हैं वगैरह वगैरह। फिर भी मैं आपको कुछ जो जरूरी डिटेल्स है वो बताऊंगा ही, हर बार की तरह, हमेशा की तरह। तो देखो यहाँ पर समझने का प्रयास करना कि जैसे मान लो ये पृथ्वी है, यहाँ पर टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, बहुत सारी प्लेट्स हैं। ये प्लेट्स जो हैं इसमें जैसे अपना जो भारत वाला प्लेट है, भारतीय टेक्टोनिक प्लेट्स, और ऊपर का जो यूरेशियाई टेक्टोनिक प्लेट्स है वो कुछ इस प्रकार से गया हुआ है। यहाँ पर भारत के ऊपर नेपाल से होकर गया है। तो जब ये दोनों टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराती हैं ना, तो इनके टकराने की वजह से, इनके टकराने की वजह से जो कंपन उत्पन्न होता है उसे ही कहते हैं भूकंप, सिंपल भाषा में। अब ये जहां पर टकराती हैं, जहां पर ये टकरा रही हैं, वहीं अक्सर हमेशा आएगा। अब इसका ये किस जगह पे टकराई, वो पृथ्वी का जो अंदर वाला हिस्सा हुआ जहां पर वो टकराई हैं उसे कहेंगे फोकस। उसे क्या कहेंगे? फोकस। और उसका जो इफेक्ट सबसे ज्यादा ऊपर जो जस्ट लंबवत ऊपर देखने को मिलेगा पृथ्वी की सतह पर, उसे कहेंगे एपिसेंटर। क्या कहेंगे? एपिसेंटर। क्योंकि पृथ्वी के अंदर तो कोई रहता नहीं है, ऊपर ही रहता है, तो इसीलिए हम लोग एपिसेंटर ही पूछते हैं, मतलब कि पूछा जाता है कि एपिसेंटर कहाँ था। तो ये एपिसेंटर जैसे था नेपाल के जाजरकोट जिले के लामी डांडा इलाके में। समझ में आई बात कि मतलब यहाँ पर जैसे भूकंप उठा तो ये होगा फोकस बिंदु, यहाँ प्लेटें टकराई और इसके जस्ट ऊपर जहां पर सबसे ज्यादा इफेक्ट देखने को मिला ये हुआ इसका एपिसेंटर। कई बार पूछा जाता है एग्जाम में एपिसेंटर क्या होता है, फोकस क्या होता है, ध्यान रखना इस चीज को। 140 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हो चुकी है और बहुत सारे लोग अभी घायल हैं, तबाहियां भी मची हुई है। नेपाल अपना पड़ोसी देश है, बहुत ही प्यारा सा देश है और इसकी अर्थव्यवस्था बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है भारत पर। आप देखोगे ये रहा नेपाल। नेपाल की राजधानी काठमांडू होती है, काठमांडू में ही सार्क का हेडक्वार्टर है, ठीक है ना। नेपाल के पीएम है पुष्प कुमार दहल, जिन्हें प्रचंड भी कहते हैं हम लोग। और वहाँ की जो राजधानी काठमांडू मैंने बताया, रुपया यहाँ की, नेपाली रुपया यहाँ की करेंसी होती है और बाकी राष्ट्रीय पंचायत यहाँ की संसद का नाम है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को कितने वर्षों के लिए सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष बनाया गया? तो दोस्तों पीएम मोदी जी 5 वर्षों के लिए सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष बनाए गए हैं। देखो ये सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के तीसरी बार अध्यक्ष बनाए गए हैं, तो ऐसे पहले व्यक्ति हो गए हैं जिन्हें 5 साल के कार्यकाल के लिए नियुक्त किया गया है। अमूमन 5 साल के लिए कार्यकाल के लिए आज तक कभी भी इसके 70 साल के इतिहास में किसी को नहीं नियुक्त किया गया। सोमनाथ मंदिर देखो बहुत पुराना है, 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी ने यहाँ पर आक्रमण किया था और पूरी तरीके से मंदिर को तबाह कर दिया था। सोमनाथ मंदिर इतिहास से तभी से चर्चे में है और जब महमूद गजनवी लूट कर ले गए तो उसके बाद भारतीय कई राजा आए और दोबारा से इसको बनवाया गया। स्वर्ण मंदिर हुआ करता था। तो ये गुजरात में स्थित है, गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित है। तो यहाँ पर मंदिर ट्रस्ट, इसका मंदिर ट्रस्ट बनाया गया सत्तर साल पहले और फिर इस ट्रस्ट के अध्यक्ष नियुक्त होने लगे साल दर साल। अभी जो है पीएम मोदी जी दो बार से यहाँ के ट्रस्ट के अध्यक्ष थे, मैंने कवर भी कराया हुआ है जब ये नियुक्त किए गए जब जब, और इस बार इनको पांच वर्षों के लिए नियुक्त किया गया। तो मतलब आज तक जब भी नियुक्त किया जाता था तो पांच सालों के लिए कभी नहीं नियुक्त किया गया था। पहली बार ऐसा हुआ जब पांच वर्षों के लिए इनको नियुक्त किया गया। सोमनाथ मंदिर आप देख सकते हो, भगवान शिव को ये समर्पित मंदिर है, ठीक है। तो सोलंकी वंश के राजाओं द्वारा बनवाया गया था। अच्छा, एक चीज और, मेरी मिट्टी मेरा देश अभियान भी चल रहा है, जिसके तहत देश के कोने-कोने से दोस्तों लाए जा रहे हैं मिट्टी और उनको दिल्ली के इंडिया गेट के पास एक उद्यान में रखा जाएगा। तो मेरी मिट्टी मेरा देश अभियान के हिस्से का एक वीडियो बनाया था सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट ने, वो भी इन्होंने अभी रिलीज किया यहीं पर। तो पांच वर्ष के कार्यकाल के लिए अभी होंगे और तीसरी बार बने हैं, ठीक है। आगे, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आवाजाही और प्रवासन साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो भारत ने दोस्तों अभी हाल ही में इटली के साथ, किसके साथ? इटली के साथ आवाजाही और प्रवासन के समझौते पर हस्ताक्षर किया है। तो अपने एस जयशंकर साहब है विदेश मंत्री और सेम वहां के विदेश मंत्री जो हैं, इन दोनों के बीच में अभी ये डील हुई। विदेश मंत्री एस जयशंकर जी दोस्तों अभी चार दिवसीय यात्रा पर थे, पुर्तगाल गए, वहां से इटली गए। तो इटली और पुर्तगाल में ये गए और इटली में ये इनके समकक्ष जो हैं एंटोनिया ताजानी, जो कि वहां के विदेश मंत्री हैं इटली के, उनके साथ ये डील हुआ है। कौन सी? Mobility and migration partnership agreement. इसके तहत क्या होगा? इसके तहत जो भारत से जाने वाले जो श्रमिक हैं, जो छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, जो नौकरी पेशा करने वाले हैं, उनको उनकी मोबिलिटी में आसानी हो सकेगी। आवाजाही अगर उनको करना है हो सकेगा आसानी से, माइग्रेशन अगर करना है तो वो भी आसानी से हो सकेगा, प्रवास करना है तो वो भी अच्छे से हो सकेगा। तो इसके लिए ये पार्टनरशिप हुआ है, ठीक है ना, इटली के साथ, भारत के साथ। अच्छा, राजधानी इटली की होती है रोम, प्रधानमंत्री यहाँ की हैं जॉर्जिया मेलोनी और यहाँ की करेंसी होती है यूरो, क्योंकि ये यूरोपियन यूनियन का सदस्य है। आपने अभी देखा जी ट्वेंटी जब समिट हुआ इंडिया में तो पीएम मोदी और जॉर्जिया मेलोनी की खूब तस्वीरें वायरल हो रही थी। तो जॉर्जिया मेलोनी फिलहाल, अब मुझे नहीं पता कि भारतीय प्रधानमंत्रियों को इटली वाली ही की पसंद आती है। फिलहाल इनका अभी एक ताज़ा अपडेट है, दस सालों का इनका रिश्ता टूट गया है, ये अभी तलाक ले लिए हैं। चलिए, वो इंटरटेनमेंट के लिए था, मजाक पर्पज से लीजिएगा, सीरियस मत होइएगा ज़्यादा। राजनाथ सिंह ने कहाँ पर इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो का उद्घाटन किया? तो जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, इन्होंने इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो का अभी हाल ही में उद्घाटन किया है।
ये कहाँ पर किया गया है? बेंगलुरु में। बेंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है। यहाँ पर अभी देखो दो, तीन और चार नवंबर को ये आयोजन किया गया है। तो आईएमएस इसे कहा जा रहा है, यानी इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो कहा जा रहा है। छठा इस बार का इसका संस्करण है, ठीक है ना, इंडिया मैन्युफैक्चरिंग का। तो नाम से ही स्पष्ट है कि हम लोग इंडिया का मेड इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए कर रहे हैं, आत्मनिर्भर भारत बनने के लिए कर रहे हैं। साथ ही साथ एक चीज और अब चल रहा है कि make in India make for the world, यानी हम लोग अपने देश के लिए तो बना ही रहे हैं, साथ ही साथ अब हम लोग एक्सपोर्ट पर भी ध्यान दे रहे हैं। हम लोग ऐसा चीज बनाएंगे, इतना ज्यादा प्रोडक्शन करेंगे कि हम लोग एक्सपोर्ट भी कर सकें। तो make in India make for the world, ये भी थीम के साथ हम लोग चल रहे हैं। तो इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो का ये उद्घाटन अभी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने किया है। अच्छा, कल मैंने आपको आयोजन और सम्मेलन पर ही एक वीडियो दी है, मतलब वीडियो क्या क्लास हुआ था शाम को, डेली टॉपिक वाइज क्लास हो रही है। कल आयोजन और सम्मेलन का ही हुआ था, जिसमें मैंने बेंगलुरु में हुए कई सम्मेलनों के बारे में चर्चा की है। आप जरूर देखिएगा क्लास, क्योंकि इंडिया के कौन-कौन से शहर में कौन-कौन से सम्मेलन हुए ये भी हम लोगों ने कवर किया। दुनिया भर के कौन-कौन से देशों में कौन-कौन सी बड़ी समिट्स हुए ये सब हम लोगों ने कवर किया। 2023 का ये टॉपिक वाइज सीरीज चलाया जा रहा है। डेली शाम को 6 बजे क्लास होती है। तो एक दिन हम लोगों ने रक्षा, प्रतिरक्षा और सैन्य अभ्यास को कवर किया। दूसरी क्लास कल थी जब हम लोगों ने आयोजन सम्मेलन कवर किया। आज शाम की जो 6 बजे की क्लास होगी वो महोत्सव और मेले पर होने वाली है। तो आपको जुड़ना है, आना है, मुझे आपका इंतजार रहेगा। अगला, हाल ही में किसने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर निकलने की घोषणा की? ये एक बहुत बड़ी न्यूज निकल करके आई कल सामने। तो अभी हाल ही में दोस्तों फिलीपींस ने कहा है कि हम चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर हो जाएंगे। चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो इसका सपना था, ये जो इसका सिल्क रूट बहुत प्राचीन समय में हुआ करता था, उसी को दोबारा जागृत करना चाह रहे थे ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के माध्यम से, बीआरआई मॉडल के माध्यम से। उसी का हिस्सा था CPEC, China Pakistan economic corridor. तो वो भी, वो तो ठप पड़ा ही हुआ है। यहाँ पर भी ये अलग इनका मसला चल रहा है। अब इससे भी धीरे धीरे और सारे देश कट रहे हैं। इसके पीछे कारण क्या है? देखो, पहले तो ये समझो ये बीआरआई मॉडल है क्या। इसके तहत चाइना जो है ना, ये एशिया के बहुत सारे देश और साथ ही साथ मिडिल ईस्ट के बहुत सारे देशों को ये कनेक्ट करते हुए यूरोप को भी कनेक्ट करेगा, जिसके तहत ये व्यापार करेगा। मतलब ये इसका एक रूट है, एक व्यापारिक मार्ग है जो इन इन देशों से ये समझौते कर करके ये यहाँ से व्यापार करेगा। ठीक है जी। लेकिन इसमें बहुत सारी अड़चने भी आ रही हैं, क्योंकि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत सारे देश इसमें जुड़ रहे हैं, बहुत सारे देशों को इन्होंने कनेक्ट भी किया था। यहाँ पर आप देखोगे तो यहीं से ये सीपीईसी भी निकाले थे, ठीक है ना, इधर पीओके से होते हुए ये पाकिस्तान होते हुए निकाले थे। फिलहाल वो तो ठप पड़ा। इसका ये लोग बदला लेने के लिए बीच में भारत ने बहुत एक अच्छा गेम खेला कि जी ट्वेंटी में इन्होंने आईमैक की घोषणा कर दी। आईमैक क्या है, इस पर मैंने वैसे तो क्लास ली हुई है और इस पर भी मैंने क्लास ली है, ऐसा नहीं है कोई भी क्लास देखो, कोई भी बड़ा मुद्दा होता है उसको मैं जरूर कवर कराता हूँ। और एक प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है डीप एनालिसिस वीडियो, आप उस प्लेलिस्ट में जा करके अगर आप इन सब चीज़ों के इंटरेस्टेड हैं तो आप उनकी जा करके वीडियो देखा कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, उसमें सारे ये मुद्दे जो हैं अच्छे से तैयार कराए गए हैं। खास करके आप बड़े लेवल की अगर सिविल सर्विसेज वगैरह की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको वो वीडियोस जरूर देखनी चाहिए। तो इसमें क्या हुआ कि इंडिया ने गेम खेला, गेम ये खेला कि इंडिया ने आईमैक डील कर ली। आईमैक यानी कि India Middle East Europe economic corridor. तो इंडिया मिडिल ईस्ट को जोड़ते हुए यूरोप को निकलने वाला एक कॉरिडोर बनाया गया। इस कॉरिडोर को बनाए जाने की कवायद बहुत तेज चल ही रही थी। इसके तहत देखो सऊदी अरेबिया, यूएई, इसके बाद कनेक्ट होते हुए इधर ये इसराइल होते हुए ये निकलता इधर ग्रीस में। तो अब इससे बहुत सारे देश खफा हो गए। ऑब्वियस सी बात है, खफा होना ही था, क्योंकि चाइना सबसे ज़्यादा इफेक्टेड होगा, रसिया भी इफेक्टेड होगा इससे, चाइना का बीआरआई मॉडल जो है वो इफेक्टेड होगा, क्योंकि बहुत सारे देशों को भारत कवर कर ले रहा था। ऐसे में चाइना, कहा जाता है, ऐसा कहा सुनी बातें हैं कि चाइना अड़ंगा डाल दिया यहाँ पर हमास का युद्ध करवा करके। चाइना और ये और ईरान भी इसमें शामिल था, तुर्की भी इसमें शामिल था। देखो क्योंकि तुर्की से ही यहाँ इस्तानबुल से ही होकर के आज तक ट्रांसपोर्ट हुआ करता था, तो यहाँ पर तुर्की को कोई तवज्जो नहीं मिली, इज्जत नहीं मिली, तो इन्होंने कहा कि भाई हम भी सपोर्ट करेंगे। तो यही वजह है कि सब लोग मिलजुल करके इसराइल पर लगा दिए, क्योंकि इसराइल का यहाँ अरब देशों के साथ बहुत पुरानी दुश्मनी थी। अब ऐसे में यहाँ सऊदी अरेबिया इसराइल से होकर के अगर कॉरिडोर करता, मतलब रिश्तों में सुधार करता, तो फिर ये ये कॉरिडोर बनना जाता, मतलब कॉरिडोर अच्छे से चलने ना लगता। जब चलने लगता तो इन लोग का घाटा होता। इसीलिए वो पुराना जख्म फिर से ये लोग खुदेड़ दिए। और पुराना जख्म जब ताज़ा हो गया हमास के रूप में, हमास और इसराइल के रूप लड़ाई के रूप में, अब समझ लो ये मॉडल जो है, ये अपना जो आईमैक जो डील था वो ठंडे बिस्तर में चला गया। इंडिया ने कहा रुको बेटा, हम भी बताते हैं, अब हम भी आपका एक एक तोड़ना शुरू करेंगे। शुरुआत हो गई इधर फिलीपींस से। फिलीपींस जो है इसके अभी समुद्री जहाजों के बीच में टक्कर हुई और फिर यहाँ पर भी मिर्च मसाला लगा करके अब इनको समझा दिया गया कि भाई चाइना के ये जो जो बीआरआई मॉडल, इससे तुरंत निकलो, तुरंत निकलो यहाँ से, जल्दी निकलो यहाँ से। तो ये जल्दी निकल रहे हैं यहाँ से। फिलीपींस जो है बीआरआई मॉडल से निकल रहा है। फिलीपींस है कहाँ पर? तो ये जो है देश, ये आपको फिलीपींस दिख जाएगा, यहाँ पर ये चाइना दिख जाएगा, ये अपना प्यारा भारत है और यहाँ से आप देख सकते हो चीजें, ठीक है ना। चलो तो आई होप आपको कुछ कुछ समझ में आया होगा। वैसे ज्यादा डिटेल जानना है तो मैं फिर से कह रहा हूँ, क्योंकि एक एक टॉपिक पर डेडिकेटेड मैंने आपको पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट की वीडियोस दी हुई हैं, तो आप इनको देख सकते हो। आई मैक डील अभी हुई थी, इस पर मैंने वीडियो दिया, इसराइल फिलिस्तीन वार पर दिया है मैंने वीडियो, बीआरआई मॉडल पर दिया हुआ है क्लास, तो इन सब पर आप देख सकते हो। डीप एनालिसिस वीडियो के नाम से प्लेलिस्ट है, चेक जरूर कीजिएगा। आगे, हाल ही में गुजरात राज्य सरकार ने कहां पर vibrant Gujarat international road show का आयोजन किया है? तो गुजरात राज्य सरकार के द्वारा अभी हाल ही में दोस्तों दुबई में, कहां पर? दुबई में vibrant Gujarat international road show का आयोजन किया गया है। ये वाइब्रेंट गुजरात है क्या? आप बहुत दिनों से सुन रहे होगे, जगह जगह ये लोग रोड शो कर रहे हैं, इंडिया में भी कई जगह रोड शो किए। वाइब्रेंट गुजरात, वाइब्रेंट गुजरात, ये है क्या एक्चुअली में? आजकल ना, आजकल क्या मतलब कि कुछ सालों से जब स्टेट्स को इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करना होता है अपने राज्य में, तो वो क्या करते हैं, रोड शो करते हैं। रोड शो में वो दिखाते हैं कि हमारे यहाँ आपका इन्वेस्टमेंट कितना सिक्योर रहेगा। बड़े-बड़े जो पूंजीपति आते हैं उनको दिखाया जाता है कि देखो आप हमारे यहाँ ये इन्वेस्ट कर सकते हो, हम कितना आपको लाभ दे रहे हैं अन्य राज्यों की अपेक्षा, कितना छूट दे रहे हैं, आप आओ हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करो। जैसे यूपी में हुआ था अभी ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट हुआ था, तो ऐसे ऐसे सब जगह का इन्वेस्टमेंट होता है, तो जगह जगह इन्वेस्टमेंट कराया जाता है। अब गुजरात ने थोड़ा सा बड़ा सोचा, इंडिया में तो ये गए ही गए, इसके अलावा ये दुबई भी गए। दुबई गए, वहाँ के शेख लोगों को, खलीफा लोगों को जाकर के कहे कि भाई आओ हमारे कभी गुजरात में पधारो, और पधारो यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट करो। तो गुजरात वाला ये हुआ वाइब्रेंट गुजरात समिट। क्या क्या करेंगे पधार करके? ये इन्वेस्टमेंट करेंगे। कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे? गुजरात इनको दिखा रहा है कि हम भी बना रहे हैं एक गिफ्ट सिटी, और ये जो गिफ्ट सिटी है बहुत ही फ्यूचरिस्टिक सिटी है, मतलब बहुत ही आधुनिक लेवल का एडवांस रूप का ये सिटी बनाया जा रहा है। एक आइडियल सिटी जो होता है वो बनाया जा रहा है। इंडियाज फर्स्ट स्मार्ट सिटी के नाम से इसे कहा जा रहा है। गुजरात इसका धूमधाम से प्रचार कर रहा है, इसी को दिखा करके इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट किया जा रहा है। तो ये गुजरात में बनेगा, आपको बिलीव नहीं होगा, ये ऐसा स्ट्रक्चर गुजरात में होने वाला है एक सिटी का, जो कि एक सिटी पूरा पूरा बसाया जा रहा है, और ये इंडिया की पहली स्मार्ट सिटी होने वाली है। ठीक वैसे ही जैसे दुबई के बहुत सारे शहर बसाए गए। तो ये सब चीज़ें हैं फिलहाल, और आपको मोटा मोटा सब समझ में आ गया। इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए गुजरात ने ऐसा किया हुआ है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। नवंबर 2023 में हौसर पेन का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो फालतू का क्वेश्चन है फिलहाल। रणबीर कपूर को बनाया गया है इसका ब्रांड एम्बेसडर। ये हाउजर जो पेन आती है उसका प्रचार करेंगे। देखो मैं ऐसे क्वेश्चंस लेना नहीं चाहता हूँ, लेकिन कुछ कुछ जो एग्जाम वाले हैं एग्जामिनर, वो ऐसे क्वेश्चन उठा भी लेते हैं, तो इस वजह से, क्योंकि हमें सबको कवर करना है, इस वजह से ऐसे क्वेश्चन ले लेते हैं। वैसे तो समझ लो 80% एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है ना। फिलहाल अगर बात करती है फ्लेयर राइटिंग इंडस्ट्रीज लिमिटेड के तहत आती है, फ्लेयर की पेन आपने यूज किया ही होगा, तो उसी का एक प्रोडक्ट है हाउजर पेन। पिछले दिनों में जो ब्रांड एम्बेसडर आए हैं उनको याद कर लेते हैं। जैसे धोनी की बात करें तो धोनी को लेस का, जियो मार्ट का, स्वराज ट्रैक्टर का बनाया गया ब्रांड एम्बेसडर। प्यूमा इंडिया के मोहम्मद समी अहमद बनाए गए थे। एसबीआई का भी एम एस धोनी को बनाया गया। मोबिल का ऋतिक रोशन, रविंद्र जडेजा, हाउसन्स का, लॉरियस का इनका नीरज चोपड़ा। यहाँ पर देखो आईसीसी विश्व कप का शाहरुख खान को नियुक्त किया गया था। आईसीसी विश्व कप 2023 का ग्लोबल एम्बेसडर बनाया गया सचिन तेंदुलकर को। चुनाव आयोग ने भी अपना इनको नेशनल आइकॉन बनाया था सचिन तेंदुलकर को। चुनाव आयोग ने राजकुमार राव को भी बनाया है नेशनल आइकॉन। त्रिपुरा टूरिज्म ने सौरभ गांगुली को अपना बनाया है ब्रांड एम्बेसडर। अगला, हाल ही में ज्यूरिख इंश्योरेंस ग्रुप ने कोटक जनरल इंश्योरेंस में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी के अधिग्रहण की घोषणा की? तो देखो ज्यूरिख इंश्योरेंस जो ग्रुप है ये कोटक का जो जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, मतलब जो कोटक महिंद्रा बैंक की इंश्योरेंस वाला जो सेक्टर है, इंश्योरेंस वाली जो कंपनी है, उसमें इक्यावन प्रतिशत इक्यावन प्रतिशत स्टेक होल्ड करने की यहाँ पर घोषणा किया हुआ है कि हम इनका इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी खरीदेंगे, मतलब आधे से ज्यादा। जब आधे से ज्यादा हो जाता है तो कंपनी तो उसकी हो जाती है। लेकिन यहाँ पर डील कुछ और है। ये जो हुई है ज्यूरिख इंश्योरेंस और कोटक जनरल इंश्योरेंस के बीच में डील हुई है, इसमें कहा रहा, कहा जा रहा है कि जब तक ये सत्तर परसेंट तक नहीं ले लेते ना स्टेक इसका, तब तक ये, ये कोई कोटक महिंद्रा बैंक से प्रबंधन नियंत्रण नहीं ले पाएंगे। मतलब इनको अगर पूरा का पूरा मैनेजमेंट कंट्रोल लेना है तो सत्तर परसेंट तक की हिस्सेदारी खरीदनी होगी। अभी तो इक्यावन लिए हो, उन्नीस परसेंट और लो, और वो भी तीन साल की डेडलाइन के अंदर अंदर। तो तीन साल का मौका है इनके पास, उन्नीस परसेंट अगर और ले लेते हैं तब ये पूरा पूरा मैनेजमेंट भी पा जाएंगे, तो अपना डिसीजन अपना सब कुछ होगा ही इनका। डील कितने में हुई? चार हजार पाँच सौ एक करोड़ रुपए में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नवंबर 2023 में किस राज्य सरकार ने धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बहुभाषी माइक्रोसाइट लॉन्च किया है? बहुभाषी माइक्रोसाइट यानी कि मल्टीलिंगुअल माइक्रोसाइट, ये अभी हाल ही में लॉन्च किया है केरल राज्य सरकार ने, धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। एक्चुअली में केरल हुआ और तमिलनाडु हुआ, यहाँ पर मंदिर बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पर कभी उतना मुगल शासक या फिर कोई विदेशी आक्रमणकारी वहां तक नीचे तक नहीं जा पाए, अपना शासन नहीं फैला पाए थे, तो इस वजह से मंदिरों को नष्ट नहीं किया जा सकता था। तो यहाँ पर क्या हुआ कि केरल में अभी धार्मिक पर्यटन, क्योंकि वहां पर धार्मिक पर्यटन बहुत ज्यादा होता है, तो पर्यटन को सभी लोग बढ़ाना चाह ही रहे हैं, आप देख ही रहे हो, कोई वीजा मुफ्त कर देता है, कोई एंट्री मुफ्त कर देता है, वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए इन्होंने क्या कहा कि हम एक माइक्रोसाइट लॉन्च करेंगे। माइक्रोसाइट क्या कि वेबसाइट टाइप का ही होगा, लेकिन वो छोटा वेबसाइट होगा, हल्का फुल्का समझो। जैसे आप समझो जैसे ब्लॉग लिखा जाता है तो ब्लॉग लंबा चौड़ा भी होता है, लेकिन एक माइक्रो ब्लॉग होता है उसमें कुछ निश्चित वर्ड होते हैं। तो जैसे ट्विटर होता है ना, ट्विटर जो है जिसका नाम अब एक्स हो गया है, उसे माइक्रो ब्लॉगिंग साइट कहते हैं। माइक्रो ब्लॉगिंग इसीलिए कहते हैं क्योंकि उसमें एक लिमिटेड टैक्स ही आप पोस्ट कर सकते हो, लिख सकते हो, तो वो माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है। ऐसे ही इन्होंने अभी हाल ही में एक माइक्रो साइट लॉन्च किया, मतलब छोटा ही साइट होगा, छोटे-छोटे ही लफ्जों में ये समझा देगा कि उस मंदिर की खासियत क्या है, वो मंदिर किस लिए जाना जाता है, और इसके लिए ये पांच भाषाओं का भी यूज करेंगे, यानी कि मल्टी लैंग्वेज होगा। ठीक है ना। तो ये मल्टी लैंग्वेज धार्मिक स्थल के बारे में जानकारी देने के लिए, उसकी डिटेल्स बताने के लिए ये माइक्रोसाइट है। किसने लॉन्च किया? केरल ने लॉन्च किया है। ठीक है, केरल पिछले दिनों में कब कब चर्चे में रहा? एआई स्कूल की स्थापना शुरुआत इसने सबसे पहले की है। नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़ का उनहत्तरवां संस्करण यहाँ हुआ। केरल का नाम बदलकर केरलम करने के लिए विधानसभा में प्रस्ताव इन्होंने पारित किया है। इसके अलावा इन्होंने एक और बिल लाया है, वाटर बिल।
वाटर बिल लाने वाला भी ये पहला राज्य है। इसके अलावा पहला मत्स्य पालन अटल इंक्यूबेशन सेंटर जो है ये स्थापित कर रहे हैं नीति आयोग की मदद से। के फोन, के फोन यानी कि केरला फाइबर ऑप्टिक्स, ऑप्टिकल नेटवर्क जो है, इस नाम से ये फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क लॉन्च कर रहे हैं। इनका खुद का इंटरनेट होगा, तो इसके जरिए खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करेंगे। ये भी करने वाले पहले राज्य हैं। वैश्विक आयुर्वेद मेला इनका 1 दिसंबर से 5 दिसंबर तक आयोजित होगा यहाँ पर। आगे अब केरल के बारे में आप देख लो, केरल यहाँ पर आपको दिख जाएगा दक्षिण भारत में। पिनराई विजयन यहाँ पर सीएम है, गवर्नर यहाँ के हैं आरिफ मोहम्मद खान। अभी दोनों के बीच में कुछ खटपट चल रही है। तिरुवनंतपुरम यहाँ की राजधानी है। इसके अलावा Idukki national park, Silent Valley national park, Silent Valley बहुत बार पूछा गया, इसको आप याद रखना। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य भी है। कथकली, मोहिनीअट्टम, कालीअट्टम ये प्रमुख शास्त्रीय नृत्य हैं। जिलों की संख्या 14 है, विधानसभा में 141 सीटें, लोकसभा 20 और राज्यसभा में 9 सीट जाती है। अगेन एक बार फिर से जीएस सफलता बैच 3.0 जो है ये लॉन्च हो चुका है आज से, तो आज से एडमिशन चालू है, आप जाकर के इसमें एडमिशन ले सकते हैं। जीएस सफलता 3.0 और ज़्यादा मजबूती के साथ और ज़्यादा एडवांस फीचर्स के साथ आने वाला है आपके सामने। आप इसको ज्वाइन कीजिए, दिवाली OFFER का फायदा उठाइए इसी साथ में। साथ ही साथ और भी दिवाली के OFFER सभी पर अप्लाई होने जा रहे हैं, आज दिन में वगैरह में आपको सारी डिटेल्स दी जाएगी। इसके अलावा अगर हमारी कोई भी अपडेट चाहिए तो आप हमारा WhatsApp Channel ज्वाइन कर लो। सबसे पहले मैं अपडेट यहीं पर दे रहा हूँ, तो आप इसको ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन कर रखा है, आप लोग भी ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम ग्रुप पर पीडीएफ वगैरह भेजी जाती है जो शाम वाली क्लास होती है, यहाँ पर भी आपको सब मिल जाएगा। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था नाइट फ्रैंक की ग्लोबल प्राइम सिटीज इंडेक्स में पहले स्थान पर कौन है, तो मनीला है। थाईलैंड सरकार ने भारत और ताइवान के पर्यटकों को थाईलैंड में पर्यटन के दौरान कितने दिनों तक रुकने की अनुमति दी है, तो 30 दिनों तक रुकने की अनुमति दी है। आज आपको क्या बताना है, केरल श्री पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया, साथ ही साथ एग्रो एक्सपोर्ट के मामले में ग्लोबली भारत की स्थिति क्या है। ये दोनों ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसकी क्विज और पीडीएफ फ्री में आपको मिलेगी mjt ऐप पर ही, वहां से जाकर क्विज और पीडीएफ प्राप्त कर लेना। मैं मिलूंगा आपसे अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।